सुपर ओवर में रोहित शर्मा और रवि बिश्नोई के कमाल ने टीम इंडिया को जिताया मुकाबला, रचा इतिहास। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे चैनल में। दोस्तों, भारत अफगानिस्तान के बीच तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले का नतीजा दो दो सुपर ओवर के बाद निकला, जहां पर भारतीय टीम ने अंत में दूसरे सुपर ओवर में मुकाबले को जीत लिया। तो दोस्तों, हम आपको पूरा हाईलाइट बताएंगे इस वीडियो में कि आखिरकार दोनों सुपर ओवर में किस प्रकार से शानदार परफॉर्मेंस किया टीम इंडिया ने। तो साथ ही पहले मुकाबले का भी पूरा हाईलाइट हम आपको बताएंगे। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आप भी टीम इंडिया की इस शानदार जीत को देखकर खुश है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें और साथ ही साथ अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इस बेहद ही शानदार मुकाबले का पूरा हाईलाइट। तो दोस्तों, आज के इस मुकाबले में टॉस की हम बात करें तो सिक्का उछाला रोहित ने और गिरा भी उन्हीं के पक्ष में। रोहित ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया। टीम इंडिया आज तीन बदलावों के साथ मैदान पर उतरी तो वहीं पर चार बदलाव किए अफगानिस्तान की टीम ने। भारतीय टीम की तरफ से एक बार फिर यशस्वी जायसवाल और रोहित पारी की शुरुआत करने उतरे, लेकिन दोस्तों यहां पर पहले ओवर में दो चौके जरूर देखने को मिले, लेकिन दोनों चौके बाइक के जरिए मिले थे, यानी कि लेग बाइक के जरिए दोनों चौके रोहित को नहीं मिल पाए थे। लेकिन इसके बाद दोस्तों यहाँ पर रोहित शर्मा ने शानदार परफॉर्मेंस करते हुए तीसरे ओवर की पहली गेंद पर फारिद अहमद के एक बेहतरीन चौका लगाकर अपनी पारी का शानदार आगाज किया। लेकिन इसके बाद तीसरे ओवर की तीसरी गेंद पर फारिद अहमद ने यशस्वी जायसवाल को मोहम्मद नबी के हाथों कैच करवाकर पेविलियन भेजा और पहला झटका टीम इंडिया को दिया। यशस्वी जायसवाल छह गेंदों पर चार रन बनाकर पेविलियन लौटे। तो वहीं पर इसके बाद नए बल्लेबाज विराट कोहली क्रीज पर उतरे, लेकिन विराट कोहली पहली ही गेंद पर अपना कैच इब्राहिम जादरान को थमा बैठे और भारतीय टीम को दो गेंदों पर दो करारे झटके लगे। विराट कोहली गोल्डन डक पर ही आउट हुए, यानी कि एक गेंद पर शून्य रन बनाकर वो चलते बने और गजब की शुरुआत यहां पर मिल चुकी थी अफगानिस्तान की टीम को। लेकिन इसके बाद चौथे ओवर की आखिरी गेंद पर अजमतुल्ला ओमरजाई ने शिवम दुबे को भी विकेट कीपर गुरबाज के हाथों एक कमाल के कैच के साथ इस पारी को समाप्त कर दिया। शिवम दुबे काफ़ी शानदार बल्लेबाज थे जो कि अच्छी फॉर्म में थे, लेकिन आज के मुकाबले में छह गेंदों का सामना करने के बाद सिर्फ एक रन बनाकर चलते बने। इसके बाद नए बल्लेबाज आज मौका मिला संजू को, लेकिन पांचवें ओवर की तीसरी गेंद पर फारिद अहमद ने उनको भी मोहम्मद नबी के हाथों कैच कराकर पेविलियन भेजा और भारतीय टीम को मात्र बाईस रनों के स्कोर पर चौथा झटका दे दिया। यहां पर हम बात करें संजू सैमसन की तो वो भी गोल्डन डक पर ही चलते बने। लेकिन इसके बाद दोस्तों छठवें ओवर की पहली गेंद पर अजमतुल्ला के कमाल का चौका डीप थर्ड की तरफ रोहित के बल्ले से देखने को मिला। रोहित का शॉट कमाल का था। तो वहीं पर इसके बाद कैस अहमद गेंदबाजी करने आए तो सातवें ओवर की पांचवी गेंद पर उनकी गेंद पर भी कमाल का चौका यहां पर रोहित के बल्ले से देखने को मिला। जब रोहित ने गेंद को टारगेट किया और ओवर मिड विकेट के ऊपर से शानदार तरीके से गैप ढूंढा और गेंद को चार रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेजा। इसके बाद इस मुकाबले का पहला छक्का रिंकू सिंह ने सलीम सैफी की गेंद पर लगाया, जब उन्होंने आठवें ओवर की तीसरी गेंद पर कमाल का शॉट खेलते हुए गेंद को सीधे बैकवर्ड स्क्वायर लेग के ऊपर से छह रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेजा। तो इसके बाद आठवें ओवर की पांचवीं गेंद पर रोहित ने भी सलीम की ही गेंद को शानदार तरीके से छह रनों के लिए बिहाइंड the square छह रनों के लिए भेज दिया, कमाल का शॉट खेलते हुए या यूँ कहते कमाल का पुल शॉट खेलते हुए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर दसवें ओवर की दूसरी गेंद पर भी रिंकू सिंह ने भी एक और कमाल का शॉट यहाँ पर खेला और गेंद को गैप में डालते हुए चौके के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेजा सरफुद्दीन की। तो वहीं पर इसके बाद बारहवें ओवर की चौथी गेंद पर सरफुद्दीन अशरफ की गेंद को शानदार तरीके से छह रनों के लिए रोहित ने बाउंड्री लाइन के पार भेजा। हालाँकि लॉन्ग ऑन पर फील्डर मौजूद था, लेकिन उनके सिर के ऊपर से छह रन जड़ दिए। इसके बाद बारहवें ओवर की पांचवीं गेंद पर रोहित शर्मा ने एक कमाल का रिवर्स स्वीप शॉट खेलते हुए गेंद को सीधे स्टैंड में डिपॉजिट किया बिहाइंड the square और बैक टू बैक दो गेंदों पर दो छक्के जड़ दिए। इसके बाद कमाल की बल्लेबाजी रोहित की जारी रही और तेरहवें ओवर की पहली गेंद पर भी उन्होंने कैस अहमद की गेंद पर एक और कमाल का चौका जड़ा। इस बार बिहाइंड the square एक बार फिर उन्होंने गेंद को चौके के लिए भेजा, लेकिन और की तीसरी गेंद पर रिंकू सिंह ने सामने की तरफ कमाल का छक्का जड़ दिया और इस गेंद को सीधे साइड स्क्रीन पर ठोक दिया और एक और छक्का उनके बल्ले से देखने को मिला। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों रोहित शर्मा ने तेरहवें ओवर की आखिरी गेंद पर एक और कमाल का रिवर्स स्वीप शॉट खेला और इस बार भी चौके के साथ कमाल का परफॉर्मेंस करते हुए अपना बेहतरीन अर्धशतक पूरा कर लिया। रोहित के परफॉर्मेंस की हम बात करें तो उन्होंने इकतालीस गेंदों पर अपना कमाल का अर्धशतक पूरा किया। वहीं पर इसके बाद दोस्तों रोहित शर्मा ने सोलहवें ओवर की पहली गेंद पर सलीम की गेंद पर एक कमाल का चौका जड़ा। यहाँ पर गेंद को शानदार तरीके से उन्होंने चौके के लिए शॉर्ट फाइन की तरफ भेज दिया, लेकिन इसके बाद इसी ओवर की दूसरी गेंद पर एक और कमाल का शॉट खेलते हुए उन्होंने डीप स्क्वायर लेग के ऊपर से गेंद को सीधे छह रनों के लिए स्टैंड में डिपॉजिट कर दिया और इस छक्के के साथ ही दोनों बल्लेबाजों के बीच सत्तर गेंदों पर शानदार शतकीय साझेदारी भी पूरी हो गई। वहीं पर इसके बाद सोलहवें ओवर की आखिरी गेंद पर रिंकू सिंह ने एक और कमाल का चौका लगाया और इस चौके के साथ ही भारतीय टीम का स्कोर 130 रनों तक पहुंच गया। इसके बाद दोस्तों सत्तरवां ओवर डालने आए करीम जनत की पहली गेंद पर रोहित शर्मा ने कमाल का शॉट खेलते हुए एक और शानदार चौका आउटसाइड ऑफ की तरफ खेल दिया और कमाल का चौका जड़ा। जबकि दोस्तों ओवर की तीसरी गेंद पर भी उनके बल्ले से एक और कमाल का छक्का देखने को मिला। इस बार उन्होंने ओवर वाइड लॉन्ग ऑफ के ऊपर से गेंद को छह रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेजा। तो वहीं पर अठारहवें ओवर की पांचवीं गेंद पर भी उनके बल्ले से फारिद अहमद के एक और शानदार चौका स्क्वायर लेग की तरफ देखने को मिला। यह भी कमाल का चौका था। इसके बाद उन्नीसवें ओवर की दूसरी गेंद पर रोहित शर्मा ने अजमतुल्ला ओमरजाई की गेंद को सीधे स्टैंड में डिपॉजिट किया, लेकिन इस बार तो गेंद स्टेडियम से बाहर जाते जाते रुकी और नब्बे मीटर का छक्का इन्होंने जड़ दिया। तो वहीं पर इसकी अगली गेंद पर उनके बल्ले से एक और शानदार चौका देखने को मिला।
जबकि दोस्तों रोहित अब निन्यानवे रनों पर पहुँच चुके थे, लेकिन उन्होंने उन्नीसवें ओवर की चौथी गेंद पर एक और चौका लगाकर यहाँ पर पांचवा टी ट्वेंटी शतक पूरा कर लिया। रोहित शर्मा ने इस शतक के लिए मात्र चौंसठ गेंदों का ही सामना किया और तूफानी बल्लेबाजी करते हुए तूफानी शतक ठोक दिया। टी ट्वेंटी में अब सबसे ज़्यादा शतक करने वाले बन गए बल्लेबाज रोहित। लेकिन इसके बाद दोस्तों उन्नीसवें ओवर के आखिरी गेंद पर एक कमाल के छक्के के साथ रिंकू सिंह ने भी अपना शानदार अर्धशतक पूरा कर लिया। दोनों बल्लेबाजों की तूफानी बल्लेबाजी जारी थी, लेकिन यहाँ पर बीसवां ओवर डालने आए करीम जन्नत की पहली गेंद पर रोहित शर्मा ने बिहाइंड the square एक बार फिर गेंद को चार रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया। तो वहीं पर दोस्तों दूसरी गेंद पर उनके बल्ले से कमाल का छक्का देखने को मिला। यह भी अद्भुत शॉट था, लेकिन आपको बता दें कि ये गेंद नो बॉल थी और इस छक्के के साथ तो उन्होंने गेंद को बाउंड्री लाइन के पार भेजा ही। साथ ही दोस्तों यहाँ पर बीसवें ओवर की दूसरी गेंद जो कि फ्री हिट गेंद थी, इस पर भी कमाल का शॉट खेलते हुए एक और शानदार छक्का जड़ दिया और टी ट्वेंटी में अपना हाईएस्ट स्कोर बना लिया रोहित ने। लेकिन इसके बाद दोस्तों बीसवें ओवर की चौथी गेंद पर रिंकू सिंह के बल्ले से करीम जन्नत की गेंद पर एक और कमाल का छक्का देखने को मिला और भारतीय टीम ने 200 रनों का आंकड़ा छू लिया। लेकिन ओवर की पांचवी गेंद जो कि फुल टॉस थी और इस पर भी एक और कमाल का छक्का यहाँ पर रिंकू सिंह के बल्ले से देखने को मिला। अब इस ओवर की पांच गेंदों पर तीस रन आ चुके थे और करीम जन्नत पूरी तरीके से हताश हो चुके थे। लेकिन आखिरी गेंद पर भी रिंकू सिंह ने एक और कमाल का छक्का जड़ा और इस ओवर में भारतीय टीम के इन बल्लेबाजों ने पाँच छक्के, एक चौका व एक नो बॉल व एक सिंगल के साथ इस ओवर में 36 रन ठोक कर इतिहास रच दिया और भारतीय टीम ने 212 रनों का विशाल स्कोर खड़ा किया। तो दोस्तों तो वहीं पर दोस्तों दोस्तों तेरह रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी अफगानिस्तान की टीम के लिए कमाल की शुरुआत की रहमानुल्लाह गुरबाज, तो उनके साथ थे टीम के कप्तान इब्राहिम जादरान। दोनों बल्लेबाजों ने शानदार परफॉर्मेंस करते हुए शुरुआती ओवरों से ही टीम के स्कोर को शानदार तरीके से आगे बढ़ाया, जहां पर दूसरे ओवर में गुरबाज ने एक कमाल का छक्का लगाया। तो इसके बाद तीसरे ओवर की चौथी गेंद पर भी उनके बल्ले से एक और कमाल का छक्का देखने को मिला। जबकि दोस्तों पावर प्ले में शानदार परफॉर्मेंस करते हुए टीम के स्कोर को बेहद ही शानदार तरीके से इक्यावन रनों तक पहुंचा दिया, यानी कि दोनों बल्लेबाजों के बीच शानदार पचास रनों की पार्टनरशिप पूरी हो चुकी थी। इसके बाद भी शानदार परफॉर्मेंस जारी रहा यहां पर रहमानुल्लाह गुरबाज का और उन्होंने शिवम दुबे के ओवर में कमाल का छक्का लगाया। इसके बाद ग्यारहवें ओवर में उन्होंने कुलदीप यादव को भी एक और कमाल का छक्का जड़ा। इसी के साथ शानदार बल्लेबाजी करते हुए उन्होंने अपना बेहतरीन अर्धशतक भी पूरा कर लिया और टीम के लिए कमाल की बल्लेबाजी करते हुए नजर आ रहे थे। लेकिन इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ग्यारहवें ओवर के आखिरी गेंद पर कुलदीप यादव के गेंद पर एक बड़ा शॉट खेलना चाहते थे गुरबाज, लेकिन वाशिंगटन सुंदर के कमाल के कैच ने उनकी पारी का अंत किया और भारतीय टीम को पहली सफलता दिला दी। गुरबाज बत्तीस गेंदों पर पचास रन बनाकर पेविलियन लौटे। तो वहीं पर इसके बाद तेरहवें ओवर की पहली गेंद पर इब्राहिम जादरान के बल्ले से भी कमाल का छक्का देखने को मिला और इस छक्के के साथ उन्होंने भी शानदार बल्लेबाजी करते हुए अपना बेहतरीन अर्धशतक पूरा कर लिया। इन्होंने अर्धशतक के लिए इकतालीस गेंदों का सामना किया। लेकिन दोस्तों इसी बीच तेरहवें ओवर की चौथी गेंद पर वाशिंगटन सुंदर ने संजू सैमसन के एक बेहतरीन स्टंपिंग के जरिए यहाँ पर इब्राहिम जादरान की पारी को समाप्त कर दिया। इब्राहिम जादरान अच्छी बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन वो भी अर्धशतक बनाने के साथ ही पेविलियन लौटे और बयालीस गेंदों पर पचास रन बनाकर वो भी चलते बने। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों यहाँ पर तैंतालीसवें ओवर की चौथी गेंद पर अजमतुल्ला क्रीज पर उतरे और पहली गेंद पर बड़ा शॉट खेलने के चक्कर में वो अपना कैच रवि बिश्नोई को थमा बैठे और भारतीय टीम को एक और सफलता मिल गई। यानी कि वाशिंगटन सुंदर ने दो सफलताएँ प्राप्त कर ली और यहाँ पर पेविलियन भेज दिया अजमतुल्ला को वन गेंद शून्य रन पर ही। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नए बल्लेबाज गुलबदीन और उनके साथ मोहम्मद नबी ने स्कोर को आगे बढ़ाया। तो यहाँ पर चौदहवें ओवर में एक शानदार चौका गुलबदीन ने लगाया। तो इसके बाद चौदहवें ओवर की तीसरी गेंद पर उनके बल्ले से कमाल का छक्का आवेश खान की गेंद पर देखने को मिला। तो वहीं पर चौथी गेंद पर भी वो कहाँ पीछे रहने वाले थे और यहाँ पर भी एक बार फिर उन्होंने कमाल का छक्का लॉन्ग ऑन के ऊपर से जड़ दिया और इस ओवर की दो गेंदों पर दो बैक टू बैक छक्के लगाए। इसके बाद कुलदीप यादव गेंदबाजी करने आए। पंद्रहवें ओवर की पहली गेंद पर मोहम्मद नबी ने शानदार छक्का जड़ा तो उनकी दूसरी गेंद पर भी उनके बल्ले से लॉन्ग ऑफ के ऊपर से एक और कमाल का छक्का देखने को मिला, यानी कि बैक टू बैक यहाँ पर भी दो छक्के आए। इसके बाद तो कमाल की बल्लेबाजी मोहम्मद नबी की जारी रही और अब भारतीय टीम के लिए मुकाबला जीतना उतना आसान नहीं था, क्योंकि मात्र 19 गेंदों पर तिरपन रनों की पार्टनरशिप इन दोनों बल्लेबाजों के बीच हो चुकी थी। लेकिन तभी दोस्तों सत्तरवें ओवर की दूसरी गेंद पर वाशिंगटन सुंदर ने यहाँ पर मोहम्मद नबी को कैच करवा दिया आवेश खान के हाथों और भारतीय टीम को बड़ी सफलता मिल गई और यहाँ पर 16 गेंदों पर चौंतीस रनों की पारी खेलकर पेविलियन लौटे मोहम्मद नबी। लेकिन इसके बाद यहाँ पर गुलबदीन जो कि अच्छी बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन इसी बीच करीम जन्नत के रूप में रनआउट के रूप में एक सफलता और टीम इंडिया को मिली। सैमसन के एक बेहतरीन थ्रो ने यहाँ पर समाप्त की करीम जन्नत की पारी। करीम जन्नत इस मुकाबले में दो गेंदों का सामना करने के बाद दो ही रन बनाकर पेविलियन लौटे। लेकिन इसके बाद अठारहवें ओवर की पांचवीं गेंद पर भी गुलबदीन ने मुकेश कुमार की गेंद को शानदार तरीके से एक्स्ट्रा कवर की तरफ चार रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेज दिया। तो ओवर की आखिरी गेंद पर भी उन्होंने सामने की तरफ एक और कमाल का चौका लगाया। इसी के साथ दोस्तों अब आखिरी दो ओवरों में मुकाबला जीतने के लिए छत्तीस रनों की जरूरत थी अफगानिस्तान की टीम को। लेकिन तभी यहाँ पर उन्नीसवें ओवर की पहली गेंद पर शानदार बल्लेबाजी करे नजीबुल्लाह ने एक चौका जरूर जड़ दिया। शानदार तरीके से उन्होंने गेंद को कट करके चौके के लिए भेजा। लेकिन इसी बीच दोस्तों दूसरी ही गेंद पर आवेश खान की गेंद पर बड़ा शॉट खेलना चाहते थे नजीबुल्लाह, लेकिन यहाँ पर विराट कोहली के एक बेहतरीन रनिंग, जहाँ पर वो अड़तीस मीटर की रनिंग करके उन्होंने बेहतरीन कैच पकड़ा और पेविलियन भेज दिया नजीबुल्लाह जादरान को, जिन्होंने तीन गेंदों पर पाँच रन बनाए। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों नए बल्लेबाज शरफुद्दीन अशरफ क्रीज पर उतरे तो उन्होंने आते ही पहली गेंद पर शानदार चौका लगाया। इसके बाद उन्होंने उन्नीसवें ओवर में की चौथी गेंद पर स्ट्राइक गुलबदीन को दे दी तो उन्होंने पांचवी गेंद पर कमाल का छक्का जड़ दिया और अब आखिरी ओवर में मुकाबला जीतने के लिए उन्नीस रनों की जरूरत थी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर पहली गेंद वाइड डाल दी, लेकिन इसके बाद दूसरी गेंद पर गुलबदीन ने शानदार चौका जड़ दिया। अब पाँच गेंदों पर चौदह रनों की जरूरत थी, लेकिन इसके बाद दूसरी गेंद शानदार तरीके से मुकेश कुमार ने डॉट गेंद डाल दी। लेकिन इसके बाद तीसरी गेंद एक बार फिर मुकेश की तरफ से वाइड हुई, लेकिन इसके बाद तीसरी गेंद जब उन्होंने डाली फिर तो इस पर दो रन बने।
लेकिन चौथी गेंद पर गुलबदीन के बल्ले से कमाल का छक्का देखने को मिला। इसके बाद तो अब दो गेंदों पर टीम को जीत के लिए सिर्फ पाँच रनों की जरूरत थी। लेकिन इसी बीच दोस्तों यहाँ पर पांचवीं गेंद पर दो रन बने तो आखिरी गेंद पर जीत के लिए तीन रन चाहिए थे, लेकिन यहाँ पर गुलबदीन ने दो रन तोड़कर पूरे कर लिए और ये मुकाबला टाई हो गया। यानी कि भारतीय टीम के 212 रनों के जवाब में 212 रन बना लिए। शानदार परफॉर्मेंस करते हुए अफगानिस्तान की टीम ने भी और इस मुकाबले को टाई कर दिया। लेकिन इसके बाद एक बार फिर सुपर ओवर शुरू हुआ तो यहाँ पर पहली गेंद पर भारतीय टीम को गुलबदीन के रूप में सफलता मिली, क्योंकि वो रन आउट होकर पेविलियन लौटे और उनके आउट होने के साथ ही अफगानिस्तान की टीम ने अपना पहला विकेट एक रन पर गंवा दिया। गुलबदीन एक गेंद पर एक रन बनाकर रन आउट होकर पेविलियन लौटे। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों सुपर ओवर की दूसरी गेंद पर मुकेश कुमार के सामने सिर्फ एक रन ले पाए मोहम्मद नबी, जबकि दोस्तों तीसरी गेंद का सामना करने के लिए मौजूद थे अब गुरबाज। लेकिन तीसरी गेंद पर गुरबाज के बल्ले का किनारा लेकर गेंद चार रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार पहुंच गई, यानी कि अब मिल चुके थे तीन गेंदों पर छः रन। लेकिन चौथी गेंद पर गुरबाज एक बार फिर एक ही रन ले पाए, लेकिन पांचवी गेंद पर मोहम्मद नबी ने कमाल का छक्का लगाया और अब तेरह रन बन चुके थे पाँच गेंदों पर। लेकिन तभी दोस्तों यहाँ पर आखिरी गेंद पर एक रन मिला, लेकिन संजू सैमसन का थ्रो सीधे नबी के पैर पर लगा और गेंद गैप में चली गई, जहां पर दौड़कर इन दोनों बल्लेबाजों ने तीन रन पूरे कर लिए और सुपर ओवर में 16 रन बना लिए। यहां पर शानदार परफॉर्मेंस करते हुए अफगानिस्तान की टीम ने और भारतीय टीम के सामने 17 रनों का लक्ष्य रखा। यहां पर थोड़ी सी गेमा कमी जरूर हुई रोहित और नबी के बीच में, लेकिन इसके बाद जब भारतीय टीम को 17 रनों का लक्ष्य मिला तो टीम इंडिया की तरफ से रोहित शर्मा और यशस्वी जायसवाल पारी की शुरुआत करने उतरे। लेकिन दोस्तों सुपर ओवर की पहली गेंद पर अजमतुल्ला के सामने रोहित सिर्फ एक ही रन ले पाए, वो भी बाई का मिला था। लेकिन अब भारतीय टीम को पांच गेंदों पर सोलह रनों की जरूरत थी, तभी दूसरी गेंद पर भी यशस्वी जायसवाल भी सिर्फ सिंगल ही ले पाए। अब बची हुई चार गेंदों पर जीत के लिए पंद्रह रन चाहिए थे और रोहित एक बार फिर स्ट्राइक पर आ चुके थे। लेकिन तीसरी गेंद पर रोहित के बल्ले से कमाल का छक्का डीप मिड विकेट के ऊपर से देखने को मिला और इस छक्के के साथ ही इस मुकाबले में भारतीय टीम की एक बार फिर वापसी हो गई, क्योंकि अब बची हुई तीन गेंदों पर टीम को जीत के लिए नौ रनों की जरूरत थी। तभी रोहित के बल्ले से एक और शानदार छक्का देखने को मिला और इस बार उन्होंने कवर के ऊपर से गेंद को सीधे छह रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेजा। अब बची हुई दो गेंदों पर जीत के लिए तीन रन चाहिए थे, लेकिन दोस्तों तभी पांचवी गेंद पर एक बार फिर एक ही रन यहाँ पर पॉइंट की तरफ खेल कर ले पाए रोहित शर्मा, जिसके चलते अब यहाँ पर भारतीय टीम को बची हुई आखिरी गेंद पर दो रनों की जरूरत थी। और अब आ चुके थे रोहित शर्मा रिटायर्ड होकर बाहर चले गए थे, जबकि क्रीज पर आ चुके थे रिंकू सिंह। लेकिन Rinku Singh non strike end पर थे और स्ट्राइक पर थे जायसवाल। लेकिन आखिरी गेंद पर जायसवाल भी सिर्फ एक ही रन ले पाए और भारत भी सोलह रनों तक ही पहुंच पाया, यानी कि टाई हो गया एक बार फिर सुपर ओवर भी, और यानी कि सुपर ओवर टाई हुआ तो एक बार फिर मुकाबला पहुंचा सुपर ओवर टू में, जहां पर दोस्तों भारत की तरफ से बल्लेबाजी करने उतरे रिंकू सिंह और रोहित शर्मा।
अब इन दोनों धुरंधर बल्लेबाजों से टीम को बड़े स्कोर की उम्मीद थी इस ओवर में। तो यहाँ पर रोहित ने कमाल की शुरुआत की और पहली गेंद पर फारिद अहमद की गेंद को सामने की तरफ छः रनों के लिए बाउंड्री लाइन के पार भेजकर कमाल का छक्का जड़ दिया। पहली गेंद पर छक्का लगने से भारतीय टीम मजबूत स्थिति में पहुंच चुकी थी, क्योंकि पहली गेंद पर छह आ चुके थे। तभी दूसरी गेंद पर भी रोहित के बल्ले से बल्ला जरूर छूटा उनके हाथ से, लेकिन चौका जरूर उन्हें मिल गया। बैकवर्ड पॉइंट की तरफ से रोहित को एक और शानदार चौका मिला और अब दो गेंदों पर दस रन बन चुके थे दूसरे सुपर ओवर में। तभी तीसरी गेंद पर भी रोहित एक रन लेने में कामयाब हुए और अब तीन गेंदों पर वो ग्यारह रन बना चुके थे। लेकिन दोस्तों तभी चौथी गेंद पर फरीद अहमद ने रिंकू सिंह को विकेट कीपर गुरबाज के हाथों कैच कराया। बेहतरीन रिव्यू यहाँ पर गुरबाज का रहा, जहाँ पर रिंकू सिंह आउट होकर पेविलियन लौटे। रिंकू सिंह आउट हुए तो उनकी जगह पर फिर उतरे संजू सैमसन। लेकिन दोस्तों संजू सैमसन भी बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, लेकिन गेंद उनके बल्ले पर ना आई और सिंगल लेने के चक्कर में रोहित शर्मा आउट हो गए और भारतीय टीम को यहां पर सिर्फ ग्यारह रनों पर ही दूसरे सुपर ओवर में रोकने में कामयाब हुई अफगानिस्तान की टीम। अब अफगानिस्तान की टीम को यह मुकाबला जीतने के लिए बारह रनों की जरूरत थी। उनकी तरफ से यहाँ पर क्रीज पर उतरे गुरबाज और नबी, तो भारतीय टीम की तरफ से रवि बिश्नोई को गेंद सौंपी गई और उन्होंने सुपर ओवर की पहली गेंद पर नबी को यहां पर कैच थमा दिया। नबी ने रिंकू सिंह को और भारतीय टीम को पहली गेंद पर सफलता मिल गई अफगानिस्तान की टीम की, और ये बड़ी सफलता थी क्योंकि मोहम्मद नबी इस मुकाबले को पलट सकते थे, लेकिन वो आउट होकर पेविलियन लौटे। नबी आउट हुए तो अब पाँच गेंदों पर बारह रनों की जरूरत थी, लेकिन दूसरी गेंद पर करीम जन्नत ने एक रन लिया। अब चार गेंदों पर ग्यारह रन चाहिए थे, लेकिन अब स्ट्राइक पर आ चुके थे गुरबाज, लेकिन यहाँ पर गेंदबाजी कर रहे थे रवि बिश्नोई, जिन्होंने कमाल की गेंद डाली तीसरी और इस पर बड़ा शॉट खेलना चाहते थे लॉन्ग ऑफ के ऊपर से, लेकिन यहाँ पर सीधे रिंकू के हाथों में कैच थमा बैठे गुरबाज और भारतीय टीम को दूसरी सफलता मिल गई। यानी कि सुपर ओवर में सिर्फ दो ही बल्लेबाज बल्लेबाजी करने उतर सकते थे, दो विकेट होते ही टीम ऑल आउट हो जाती और ऐसा ही हुआ और भारतीय टीम ने शानदार परफॉर्मेंस करते हुए दूसरे सुपर ओवर में मुकाबले को जीत लिया और इस बेहद ही रोमांचक मुकाबले में भारतीय टीम को आखिरकार दूसरे सुपर ओवर में जीत मिली। तो दोस्तों आपको ये दोनों सुपर ओवर कैसे लगे हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।